नमस्कार, मेरा नाम आलोक है, आप Live Cities देख रहे हैं। बिहार में शराब की बोतलें अब कुछ जिन्न की तरह हो गई हैं जो कहीं से भी निकल जाती हैं और कुछ ऐसी ही तस्वीरें निकल के आ रही हैं सहरसा ज़िले से। तस्वीरें हम आपको दिखाएं, लेकिन उससे पहले आप समझिए, बिहार में शराबबंदी कानून को लेकर काफ़ी चर्चाएं हो रही हैं। हाल ही में जो विधानमंडल का सत्र हुआ, शीतकालीन सत्र चला, उसमें कितनी बहस हुई, यहाँ तक कि विधानमंडल के परिसर से भी शराब की खाली बोतलें मिली, जिसको लेकर सरकार की खूब फजीहत हुई। लेकिन अब सहरसा जिले से ऐसी चौंका देने वाली खबर है, सोचिए ऐसे ऐसे भी धंधेबाज हैं हमारे बिहार में जो शराबबंदी कानून को फेल करने में जुटे हुए हैं। शराब कहाँ मिल सकती है? कोई होम डिलीवरी कर सकता है, इल्ज़ाम लगता है, लेकिन सोने चांदी की दुकान में भी क्या शराब मिलती है? तस्वीर देखिए किस तरीके से तस्वीर जो निकल के आ रही है सहरसा जिले से, जहां पर सहरसा जिले के बटराहा में एक ज्वेलरी की दुकान से एक नहीं, दो नहीं, बल्कि चौवालीस बोतलें शराब की जब्त की गई हैं। और यहाँ पर एसपी लिपि सिंह खुद पहुंची थी, जिनके निर्देश पर वहाँ के जो उस दुकान के जो कारोबारी हैं विनोद ठाकुर, उनकी गिरफ्तारी भी हुई है। और आप समझ सकते हैं, टीवी में, फ्रिज में, वॉशिंग मशीन सहित पानी वाली टंकी में, मोटी पाइप में, यहाँ तक कि बाथरूम में, शौचालय में भी शराब की बोतलों को छुपा कर रखा गया था। लॉकर में भी, जिस लॉकर में हम रुपए पैसे रखते हैं, यानी कि रुपए पैसे सोने चांदी से भी ज़्यादा कीमती हो चुकी है ये शराब की बोतलें बिहार में। क्या इसकी डिमांड बढ़ती जा रही है? पुलिस सख्त तो है, लेकिन चोरों के दिमाग को भी देखिए, धंधेबाजों के दिमाग को भी देखिए कि ज्वेलरी की दुकान में शराब मिल रही है, एक नहीं, दो नहीं, चौवालीस बोतलें शराब की जब्त की गई हैं। तमाम तस्वीरें आप देख रहे होंगे और आप चौंक गए होंगे इन तस्वीरों को देखने के बाद, कैसे शराब के जो बड़े बड़े धंधेबाज हैं वो किस तरह से दिमाग लगा रहे हैं। ऐसा लग रहा है जैसे कि शराब की बोतलों पर अगर हम फिल्म बनाएं तो जल्द ही बिहार में धूम फाइव रिलीज हो सकता है, एक वेब सीरीज शराब के ऊपर। आप समझ सकते हैं हालात कैसे हैं। जो सहरसा की एसपी हैं लिपि सिंह, उन्होंने क्या कुछ कहा है, जरा सुनिए।
मैडम, शराब की बरामदगी हुई है, वो भी सोने चांदी की दुकान में, क्या है पूरा मामला?
आ, ये देखिए, बहुत पहला एक यूनिक टाइप का केस हम लोग को आया है। अब सूचना मिली करीब रात्रि में कि एक विनोद ठाकुर करके जो ज्वेलर हैं वो अपने दुकान में ही शराब रखते हैं, आईएमएफएल वाला, और वहीं से बिक्री करते हैं। तो सदर थानाध्यक्ष के नेतृत्व में रेड हुई और सबसे शॉकिंग बात यह थी कि जो 44 बॉटल जो दारू की रिकवर हुई है वो उसके लॉकर से मिली है, जिसमें अमूमन सोना चांदी या अथवा और गहने रखे जाते हैं। तो विनोद ठाकुर पहले भी दो बार जेल जा चुका है दारू के केस में और हम लोग लो, लोगों ने उसकी दुकान को सील किया है, साथ में उसका अधिग्रहण प्रस्ताव दिया जा रहा है जिससे कि इस दुकान की नीलामी की जाए। ये एक स्ट्रॉन्ग मैसेज देना चाहते हैं कि जो बिजनेसमैन लोग भी अगर इस तरीके से लिप्त होंगे तो फिर पुलिस की कार्रवाई कठोर होगी।
तो आपने तस्वीर देखी है कैसे जो शराब के कारोबारी हैं, जो धंधेबाज हैं, जो सोने चांदी की दुकान खोलकर बैठे हैं, लेकिन बेच क्या रहे हैं? शराब। और आप समझ सकते हैं कुछ इसी तरह के धंधेबाजों को पुलिस अब धर दबोचने को तैयार है, कार्रवाई हो भी रही है। लेकिन हाँ, आम लोगों का सहयोग भी चाहिए रहता है। सरकार भी ये कहती है कि आम लोग अगर सहयोग करेंगे, ऐसे ऐसे लोगों की जानकारी दी जाएगी, तो देखिए चाहे वो कितने बड़े बड़े कारोबारी क्यों ना हो, दुकानदार क्यों ना हो, धंधेबाज क्यों ना हो, वो पकड़े जाएंगे। लोगों का सहयोग और समर्थन ज़रूर चाहिए होगा शराबबंदी कानून को सफल बनाने में। लेकिन कहीं ना कहीं सरकार के भी कार्यशैली पर, प्रशासन के भी कार्यशैली पर प्रश्न चिन्ह खड़ा होता है कि आखिर शराब सहरसा तक, पटना तक पहुंच कैसे जा रहा है, सीमाओं पर क्यों नहीं सख्ती बरती जा रही है बार बार सरकार के सख्त निर्देश देने के बाद। लेकिन अब देखिए क्या क्या तस्वीरें और बिहार में निकल के आती हैं। विधानमंडल का परिसर हो, सोने चांदी की दुकान की लॉकर हो, उसमें भी शराब, मतलब हर जगह शराब की बोतलें और पुलिस के नाक में दम कर रखा है इन धंधेबाजों ने। लेकिन तस्वीरें कब तक निकल के आएंगी हम कह नहीं सकते हैं, कहाँ कहाँ से निकल के आएंगी हम कह नहीं सकते हैं। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ साथ Facebook पेज भी लाइक करें। धन्यवाद।